अपनी आदतें विजेताओं वाली रखिए, क्योंकि कामयाबी गुलाम होती है आपकी आदतों की। बिल्कुल सही सुना आपने। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई बहुत बढ़िया चल रही है, और नहीं भी चल रही है तो उसके जिम्मेदार आप खुद हैं। याद रखिए, अगर आप बर्बाद होना चाहते हैं तो आपको बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता है। हर कोई चाहता है कि आप बर्बाद हो जाओ, सिवाय आपके माता पिता के, बाकी कोई नहीं चाहता दुनिया में कि आप बनो, अच्छे बनो, आगे बढ़ो। तो इसलिए बर्बाद करना, आपको भटकाना, आपको उलझाना, ये पूरी दुनिया के लोग कर रहे हैं। आप मत करिए इसको, आप अपने आप को आगे बढ़ाने में लगिए, क्योंकि ये काम सिर्फ आपको करना है। आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग भी, क्योंकि हमें भी लोग पीछे को ही खींच रहे हैं। आज बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं, ये पहले ही तस्वीर में देख करके आप समझ गए होंगे इसमें हम क्या-क्या आपको बताएंगे। पार्क से संबंधित क्वेश्चन है और पार्क के इंटरेस्टेड कुछ पिक्चर भी लगा रखा है, जो कि आपको हम बिल्कुल विस्तार से इनको निचोड़ निचोड़ के सिखाएंगे। और हाँ, इस क्लास में ना सात क्वेश्चन होगा अभी प्रेजेंट टाइम में, और आज perimeter और Area इसका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा क्वेश्चंस, एग्जाम्पल और तस्वीरों के माध्यम से। तो अगर आपको math सीखना है तो आपको इस सेशन को पूरा देखना है, ठीक है। रील में ऐसे ऐसे करके ज़िंदगी अपनी ऐसे ऐसे ना करें। व्हाट्सअप और इंस्टाग्राम और घंटाग्राम का का बोलते हैं, जहां भी टाइम वेस्ट कर रहे हैं उसे थोड़ा सा होश में आके समझें और शॉर्ट वीडियो ना देखें, हम यही कहेंगे। चलिए, क्षेत्रफल और परिमाप। साथियों, क्षेत्रफल क्या होता है, परिमाप क्या होता है, शायद इसके बारे में मैं बता चुका हूं पिछली क्लास में बेहतरीन तरीके से। आज सिर्फ क्वेश्चन बताना है, है ना। चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं। पिछला क्लास जो नहीं देखा है वीडियो में कमेंट करेंगे या डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक, कमेंट में पिन की गई लिंक से जाके उसे देख लेंगे। आइए, कह रहा कि एक आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 500 मीटर और 300 मीटर है। भैया हो, आयताकार दिया है नहीं रेक्टेंगुलर दिया है, जिसकी लेंथ दी गई है 500 और ब्रॉड दी गई है 300 मीटर। कह रहा है कि ज्ञात कीजिए भूखंड का क्षेत्रफल, आपको इसका Area फाइंड करना है एंड इसकी कॉस्ट फाइंड करना है। यदि वन मीटर स्क्वायर का जो मूल्य है वो एक लाख रुपया है, भैया बहुत महंगा है, काफ़ी अच्छी जगह पे ज़मीन है ये, मतलब समझ रहे हो इसमें क्या करना है। इस तरह का कुछ प्लाट दिया गया है, प्लाट आप समझ रहे हो ना, ये क्या है, आयताकार भूखंड है। आप कहोगे इसमें आयताकार कहाँ दिख रहा है, आयताकार हम आपको सिर्फ इतना दिखाना चाहते हैं। आप अगर देख पा रहे हो मुझे तक अच्छे से, तो ये देखो रेक्टेंगुलर है, इसकी लंबाई ये है, यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, ये लंबाई है ना, ये क्या है, इसकी चौड़ाई है।
बताओ, रेक्टेंगल आकार का है ना, ये जो ग्रीन वाला सिर्फ इतना की बात कर रहे हैं। ये क्या एक प्लाट है, आपने देखा होगा अक्सर बच्चों के माता पिता भी प्लाटिंग करते हैं, कहते हैं ना हमारा पापा प्रॉपर्टी डीलर है, सुने हो? तो ये क्या है, इसकी कॉस्ट है। क्या है कॉस्ट के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले बात करते हैं इसकी जो लंबाई 500 मीटर है ऐसा माना गया है, और ये 300 मीटर है, ठीक है भैया। इसका जो चार्ज है वो वन मीटर स्क्वायर का एक लाख रुपया है, मात्र एक लाख। तो पूछ रहा है पहले तो इसका क्षेत्रफल बताओ, और फिर इस रेट के अकॉर्डिंग इसकी कितना कॉस्ट आएगी टोटल, ये भी बताना है। आइए देखते हैं मगर प्यार से क्या करेंगे। सबसे पहले सबसे पहले तो प्लाट तो बना के मैं आपको दिखा चुका हूँ, थोड़ा सा मुझे अगला पेज के लिए अनुमति दीजिएगा तो मैं क्वेश्चन भी कर देता हूँ। चल भैया, तो इनको मैं करूँगा साइड में प्लाट वालों को, और इनको मैं मिटा दूंगा, ठीक है, डन। चलो भैया, पहले हम एक तस्वीर यहाँ पर बनाएंगे, या तस्वीर तो आप जान ही गए हो, बनाई दूँ, बना देता हूँ, नाराज हो रहे हो। लो, आयताकार प्लाट का मतलब एक रेक्टेंगल बस, ये 500 है, ये 300 है, ठीक है। आ, ये लो, थोड़ा टाइम लग जाता है। क्या क्या निकालना था, क्षेत्रफल निकालना है इसका, लंबाई और चौड़ाई दी गई है। सबसे पहले ज्ञात कीजिए भूखंड का क्षेत्रफल, तो फर्स्ट हल करेंगे पहले Area, ठीक है भैया। चलो आओ, पहला भूखंड का क्षेत्रफल, भूखंड का क्षेत्रफल यानी Area. आपको पता है कि ये भूखंड आयताकार है, रेक्टेंगुलर है, तो इसका Area क्या होगा, लंबाई और चौड़ाई, लेंथ इनटू ब्रेथ, है ना। तो एल इंटू बी भी आप कह सकते हो इसे। एल 500 है, वी 300 है। इस तरह से आपका ये 15 और ये चार जीरो लग जाएंगे, ठीक है। ये मीटर का स्क्वायर लगाना बिल्कुल नहीं भूलना, ठीक है मेरे साथियों। डन, कितना हो गया ये, इसका क्षेत्रफल हो गया, देखो यहाँ पे गिनो, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख पचास हजार, क्या एक लाख पचास हजार वर्ग मीटर इसका Area हो गया। यानी बहुत बड़ा भूखंड है वो, काफी महंगा है, सबकी हिम्मत नहीं है। हम्म चलिए अभी बाद में हम लोग हिम्मत बनाएंगे, पहले क्वेश्चन कर लेते हैं। इसका कॉस्ट भी निकालना था, इसमें दो क्वेश्चन था, ये पहला तो मैंने कर लिया Area वाला, इसका सेकंड पार्ट में भूखंड का मूल्य ज्ञात करना है। आइए सेकंड पार्ट कर लेते हैं। लिखिए, भूखंड का मूल्य बराबर भूखंड का मूल्य बराबर, देखो भैया इसमें दिया है कि क्या, चूंकि वन मीटर स्क्वायर की कॉस्ट एक लाख रुपया है, वन मीटर स्क्वायर देखो ये, तो वहां तो आ गया एक लाख पचास हजार मीटर स्क्वायर, तो एक लाख पचास हजार मतलब अगर कहा जाए कि एक कलम की कीमत दस रुपया है तो दस कलम की कीमत, एक कलम की कीमत अगर दस रुपए है तो दस कलम की कीमत के लिए दस को दस से गुणा कर दोगे, है ना। अगर कहें कि एक कलम की कीमत पंद्रह रुपए है तो तीन कलम की कीमत कितना होगी, पंद्रह को तीन से गुणा करते हैं। तो वैसे इसमें एक मीटर स्क्वायर का जो मूल्य है वो दिया है भैया बाबू एक लाख, तो एक लाख पचास हजार मीटर स्क्वायर के लिए उसका उसमें गुणा कर देंगे। तो सिंपल में आपका आंसर आ जाएगा एक लाख पचास हजार, ठीक है, गुणा एक लाख, एक लाख में पाँच शून्य लगता है। फाइनल में पंद्रह को आपको ऐसे लिख लेना है, इसका भैया बाबू चार जीरो और इसका पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ जीरो। बहुत महंगा जगह है रे बाबा ये। चलो इसको जल्दी लिख लो, और आप अगर क्लास सेवन्थ के स्टूडेंट हैं तो उत्तर माला वाला मिला लीजिए अपना। आगे बढ़ते हैं। इलेवन पॉइंट वन, इस क्लास को पूरा एंड तक देखना, बीच में बिल्कुल भी छोड़ के नहीं जाना, ठीक है। देखिए अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, नीट जेई की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप कुछ भी कर रहे हैं, तो याद रखना मेरे भाई ये क्लास सिर्फ आप ही के लिए है, ठीक है। कहीं कुछ गड़बड़ हुआ है क्या यार? आठ ही जीरो आएगा क्या? आठ ही जीरो आएगा क्या? यहाँ का चार जीरो। एक मिनट थोड़ा सा रुकना, मुझे कुछ गड़बड़ कहीं से लग रहा है भाई। एक लाख पचास हजार ही दिया था ना, चार जीरो उसमें आया था, ठीक है। और इसका मूल्य दस हजार रुपये था यार, मैंने तो कुछ ज़्यादा ही इसका प्राइस लगा दिया, ठीक है। क्वेश्चन जैसे मैं लिखा हूँ बाबू उसके अकॉर्डिंग ठीक है। आपकी किताब में जो इसका रेट है वो एक लाख रुपए नहीं है वन मीटर स्क्वायर का, सिर्फ दस हजार रुपये है, ठीक है। तो इसको लिख लिए हो तो मैं उसके अकॉर्डिंग बता देता हूँ, किताब के अकॉर्डिंग लिख लिए। चलो ये क्वेश्चन गलत नहीं अपनी जगह, सब सही है, ठीक है। इसमें क्या है भैया, इसमें बबुआ ये है कि इसमें एक जीरो कम है, इसका जो रेट है वो केवल दस हजार रुपये है, मैं तो कुछ ज़्यादा महंगा कर दिया था, ये दस हजार है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर दस हजार रख देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, एक जीरो यहाँ कम हो जाएगा, लेकिन उसका थोड़ा फॉर्मेट बदल जाएगा, तो ये दस हजार में ऐसे हो जाएगा, तो इसमें एक जीरो कम हो जाएगा बस, और कुछ नहीं, सिर्फ एक जीरो। ये क्या हो गया रुपया, सभी समझ गए? अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका पीडीएफ हम आपको PVR Study के Telegram channel पे दे देंगे, ठीक है। PVR Study के Telegram channel पर इसका पीडीएफ दे देंगे। अगला कह रहा पार्क के बारे में क्वेश्चन है। हम आपको वो प्लाट तो दिखा दिए, अब ये पार्क देख लीजिए। पार्क जानते हो आप लोगों में से अधिकतर लोग पार्क वार्क गए होंगे, कुछ लोग पहले इसको देख लो फिर वो भी दिखाऊंगा जो आप देखना चाहते हो। इस पार्क को देख करके कितने लोग पहचान रहे हैं कहाँ का पार्क है, मुझे कमेंट करके बताना। इधर साइड में आपको कुछ दिख रहा है, जो लोग देखे होंगे वो समझ गए होंगे कहाँ का पार्क है। समझ गए ना आप? बता मुझे। ठीक है, समझ गए तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। पार्क में होता क्या है, क्या है इसका क्या मतलब है, लगभग सभी लोग जानते हैं जो शहर से बिलोंग करते हैं, गांव वालों को कम पता होगा, है ना। अधिकतर हमारे बच्चे गांव से भी होते हैं। तो भैया जैसे तुम अपने घर में ना खेते पेड़ के बगीचा में जाते हैं ना, आम वाम तोड़े, भैंस वैंस चरावे, वैसे शहर के जो लोग होते हैं जो दिन में कुत्ता टहलाते हैं रोड पे, वो कभी कभी ऊब जाते हैं जिंदगी से, तो पार्क भी चले जाते हैं। मतलब समझ रहे हो, घूमने टहलने। अब कुछ शहर वाले गरिया रहे होंगे, ऐसा क्या बोल रहा है, मैं उनके लिए बोल रहा हूँ, हमारे जैसे जो लोग हैं जिनके आसपास नज़दीक में पार्क नहीं, थोड़ा दूर पड़ता है, जल्दी कोई जाता नहीं, कभी कभार चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा बोर हो जाते हैं। पेड़ वेड़ रहता है वहाँ पे, ऐसे टालने के लिए शहरों में कुछ सुविधाएं बनती, रोड वोड भी बना दिया जाता है, कीचा ऊंचा नहीं होता, गाँव की तरह बारिश होती है तो पानी बहता गांठ गांठ भर भर के, ऐसा नहीं होता, ठीक है। बाकी चीज़ें ज़्यादा इसमें डिस्क्राइब करने का कोई मतलब नहीं है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ ये तो हो गया, आप समझ गए वो मतलब बच्चों के वे में। बाकी जो कुछ युवक और युवतियां हैं जिनके कुछ और भी सपने होते हैं, कहीं मिलने का जगह नहीं होता है, क्योंकि हमारी क्लास अधिकतर बड़े लोग देखते हैं, तो पार्क में जा कर के बातचीत करने का एक अच्छा स्थान होता है जहाँ पर कोई डिस्टर्ब नहीं करता है। आप अपनी लाइफ के बारे में, फ्यूचर के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में जाके डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे भी पार्क होते हैं जहाँ पर कुछ ऐसी भी चीज़ें हो जाती हैं जो नहीं होनी चाहिए। फिलहाल चलिए अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। भाई तुम लोग चलो साइड चलो, अपना काम करो, इधर किनारे जाके हट जाओ यार, छोटे हो जाओ। अभी यहाँ टच करने का भी एक लफड़ा हो जाएगा कि कहाँ छू रहा है, छोटा हो जाए यार। चलो आगे बढ़ें। आइए अब देखिए क्वेश्चन क्या कहता है कि एक वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल, मैं पार्क दिखा रहा था, ये लोग पार्क नहीं देखे होंगे, मुझे पता है कुछ और देख रहे थे, छोड़ो। वर्ग आकार का मतलब भैया ये जो पार्क का आकार है वो ऐसे है, जितना लंबा उतना चौड़ा है। कह रहा है इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसका परिमाप दिया है। देखो भाई सिंपल सा बात है, समझो, आ, सिंपल सा बात है, पहले समझो तो फिर हम आगे बात करते हैं। हे तुम लोग भागो यहाँ से, चलो चलो, बहुत पार्क दिखा लिए, चलो यहाँ से निकल लो।
आ, ये चलो, इसका परिमाप दिया है। देखिए जो वर्ग का परिमाप होता है, मैंने आपको बताया था या फिर आयत का सब में बताया था कि किसी भी आकृति के जो है बंद आकृति के चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। मतलब आल साइड का जो सम है उसको कर लेते हैं, वही उसका perimeter होता है। तो इसका परिमाप दिया है, परिमाप कितना दिया है बाबुआ भैया? 320 मीटर। अब हमें इसकी भुजा नहीं पता है, अगर हमें क्षेत्रफल निकालना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे हल यानी सॉल्व लिखेंगे। वर्गाकार पार्क का, वर्गाकार पार्क, पार्क भी बोलते हैं हम लोग, क्षेत्रफल, पार्क नहीं बोलते वैसे, जो होता है वो रियल में पार्क ही होता है। चलो अब भुजा का स्क्वायर होता है, भुजा हमारे पास है नहीं, अब भुजा क्या करेंगे हम मंगा लेंगे, फिर कहीं से ट्रांसपोर्ट करेंगे दूसरे जगह से। हाँ वो कहाँ से आएगी, इसी में से आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए परिमाप बराबर क्या होता है, आ, इधर साइड में आ जाओ, इधर साइड में आ जाओ, वर्ग का परिमाप दिख रहा ना भैया, वर्ग का परिमाप बराबर क्या होता है, देखिए वर्ग की यानी स्क्वायर की आल साइड इक्वल होती है, तो वैसे तो सभी भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं, लेकिन अगर इसकी एक साइड ए मान लो तो सभी साइड ए होंगी, तो सभी साइड को जोड़ेंगे तो फोर ए होगा, तो हम कह सकते हैं चार गुणे भुजा, ये वर्ग के परिमाप का सूत्र होता है। तो ये चार गुणे क्या होता है, भुजा। ठीक है भैया, ठीक है बाबू, दिख रहा है ना? हम्म दिख रहा है ना? परिमाप दिया ऑलरेडी 320, इसको इधर रख देंगे, बराबर चार गुणा भुजा। अब कोई दिक्कत तकलीफ नहीं किसी को, जगह कम है इसलिए शार्ट करके बता दे रहा हूं, नहीं समझ ही लो। भुजा इधर ही रहेगी, चार इधर आएगा, भाग में हो जाएगा, है ना? तो ये कुछ ऐसे बन जाएगा, ए भैया ऐसे बन जाएगा, चार अठे बत्तीस, अस्सी आएगा। कितना आएगा? अस्सी। समझते चलना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का है, ठीक है। तो ये कितना आएगा? अस्सी, साइड आ गई अस्सी, लिख लो यहाँ पर अस्सी, क्या आ गई? भुजा। तो भैया ये अस्सी हो गया, तो मुझे ये बताओ ये कितना होगा, ये कितना होगा, ये कितना होगा, सभी बता लोगे, बहुत आसान है। तो इसका क्षेत्रफल वह क्या हो जाएगा, भुजा का स्क्वायर यानी अस्सी का स्क्वायर, अस्सी का स्क्वायर, आठ अठाई चौंसठ डबल जीरो, और ये मीटर का स्क्वायर, ये क्या आ गया Area. किसी को डाउट, तकलीफ, दुख दर्द तो मुझे बता दो। आगे बढ़ें, अगली क्लास कब चलेगी, क्या कैसे है, सारा सिस्टम समझाऊंगा बिल्कुल दिल खोल के, लास्ट में क्लास खत्म हो जाएगी तो जाना नहीं कहीं। आगे बढ़े, सात क्वेश्चन करना है, अभी दो हुआ है, अब जल्दी जल्दी क्वेश्चन होगा।
कह रहा है एक आयताकार भूखंड की चौड़ाई ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल 440 मीटर स्क्वायर दिया है। भूखंड मतलब समझ रहे हो, अरे भूमि का टुकड़ा, ऐसे खेत वोत मान लो आप, ठीक है, समझ रहे हो, दिख रहा ना, थोड़ा अलग तरीके का दिखाने पे थोड़ा अच्छा अनुभव हो जाता, मैथ के बीच में हरियाली दिख जाती ना। इसी सब के बारे में बात हो रही है। क्या कह रहा है, आयताकार भूखंड, भूखंड मतलब ऐसे खेत होता है, खेत खलिहान कोई चीज जगह है, खंड मतलब टुकड़ा, भू मतलब भूमि का, यानी एक आयताकार क्या है, भूमि के टुकड़े के बारे में बात हो रही है, जो कि आप इधर साइड में देख चुके हैं, तो इनको हम यहाँ से भगा देते हैं। कह रहा है इसकी चौड़ाई ज्ञात कीजिए, इसका क्षेत्रफल दिया है, भैया बाबू लिख लो, आयताकार है तो लिखेंगे आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल। देखो जो दिया है वही सूत्र लगाएंगे क्योंकि उसी से कुछ मिलने वाला है। 440 मीटर स्क्वायर, तो देखो आयताकार है तो आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, तो बबुआ भैया इसका भी वही हो जाएगा, क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है, बराबर कितना है 440। इसमें लंबैया भी दी गई है तो रख दो ना भाईवा, काहे का रोक रहा है कौन, लो आ गया ना आंसर, चौड़ाई आ गई। ये क्या है, चौड़ाई बराबर 440 बटे बाईस, अब बाईस दूना चौवालीस, कितना आ गई चौड़ाई, चौड़ाई यहाँ ले आओ इनको, चौड़ाई आ गई 22 मीटर में था ना सब, तो क्या आ गई भैया मीटर, समझना, यहां से यहां तक किया, उसके बाद आंसर यहां लिखा हूं। ये क्या आ गई चौड़ाई, बस यही तो पूछा था, परिमाप भी पूछा है, कर लोगे ना परिमाप, बोलो एक बार, कर लोगे पक्का? जल्दी एक बार देख लीजिए। इसका पीडीएफ PVR Study के Telegram channel पे हम भेज देंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ नहीं करना है, ठीक है भैया, भेज देंगे। हाँ, तो कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि परिमाप का सूत्र क्या होता है, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। आयत का परिमाप लंबाई धन लंबाई धन चौड़ाई धन चौड़ाई, तो इसका सूत्र बन जाता है परिमाप बराबर two into L plus B. इसमें लगा करके मुझे इसका आंसर कमेंट करके बताओ। चलो, ये सूत्र है परिमाप का, आयत के परिमाप का सूत्र है बाबू ये perimeter का। कर लोगे? जिनको अभी इच्छा है स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो PVR Study के Telegram channel पे हम इसको आपको सोल्यूशन का पीडीएफ भेज देंगे। आगे बढ़े, जल्दी जल्दी बोलना पड़ता है यार, मजबूरी है क्योंकि टाइम बचाना है अब। चलो, एक आयताकार सीट का परिमाप 100 सेंटीमीटर है, यदि लंबाई दी गई है तो चौड़ाई ज्ञात कीजिए। आयताकार सीट, सीट मतलब जानते हो? अरे भाई जिस पे तुम बैठते हो बेंच वगैरह स्कूल कॉलेज में, वो भी सीट ही होती है, ठीक है। इसका परिमाप दिया है और लंबाई दी गई है, बहुत सिंपल है रे बाबा। चलो, आयताकार सीट का परिमाप बराबर लिखो, आयताकार सीट का परिमाप बराबर हल, आयताकार सीट का परिमाप, इंग्लिश वाले लिखेंगे a perimeter of rectangular sheet equal two into L plus B, ये सूत्र होता है। भैया हो बाबू हो, परिमाप दिया है सौ सेंटीमीटर, और का दिया चाचा, ये लंबाइया भी दी गई है, यल की जगह पे पैंतीस धन बी, तो सौ इनका गुणा करोगे अंदर में भैया तो सत्तर हो जाएगा, धन टू बी, दिख रहा है कहो साथी, तो हंड्रेड माइनस ये सत्तर बराबर टू बी। देखो सत्तर इधर आया है तो माइनस में हो गया है, ठीक है, तो ये आ गया तीस बराबर टू बी, दिख रहा है ना पक्का। चलो तो बी बराबर निकालेंगे तो इतना आएगा, यानी बी बराबर आएगा पंद्रह। हम कह सकते हैं कि इसकी जो चौड़ाई पूछा था, ये चौड़ाई कितना आ गई, पंद्रह सेंटीमीटर। ए चाचा इतने से काम नहीं चले हो, क्षेत्रफल भी पूछा है, तो कर लोगे कि नहीं? आयत का क्षेत्रफल कर लोगे ना? देखो भैया बाबू, इसकी चौड़ाई पंद्रह है, लंबाइया पैंतीस है, तो क्षेत्रफलवा कर लोगे ना? बोलो, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है क्षेत्रफल, तो कर लोगे ना? आप लोग ना बहुत अच्छे हो, एकदम निक्कू हो, एकदम बढ़िया हो। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन। इसका क्षेत्रफल आप लोग करके मुझे बताओगे, what is the area of this rectangular sheet. Next question बहुत ही अजब टाइप का है, गजब टाइप का है, बताया हूं पिछली क्लास में इस टाइप का। मजा आ रही कि नहीं? देखो मजा नहीं आती है, मजा तो फिर आती है वो वीडियो देखने में, लपालप वाले में। लेकिन कौन सा गाना आया था भोजपुरिया में, कमरिया करे लपालप वाला ना, अरे बहुत कुछ होता है उसमें, उसी में तो मजा आती है। आजकल का युवा वही देखना चाहता है। आप देखो अगर कोई एक गाने में कोई एक फुहड़ता डाल दिया ना, थोड़ा नंगा दिखा दिया, कहीं कुछ कर दिया ऐसी हरकत, तो वो वायरल हो जाएगा। लेकिन कोई टीचर अपनी आत्मा झोंक दे तुमको पढ़ाने में, कितना भी अच्छा, उसका उतना अच्छा नहीं हो सकता है। नहीं, नंबर एक पे तो वही रहेगा। एजुकेशन का तो लात मार के लोग पीछे कर देते हैं। चलो फिलहाल आगे बढ़ते हैं, लेकिन जैसा आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं अब काफ़ी अच्छा है, एजुकेशन वाले चैनल भी आगे जा रहे हैं। कह रहा कि दो मीटर लंबाई और वन मीटर चौड़ाई वाले दरवाजे को एक दीवार में लगाया जाता है। देखो भैया इसका क्या है बाबू, वन मीटर इसकी चौड़ाई है दो मीटर इसकी क्या है, लंबाई है, समझना। ये दीवार है पूरा पूरा जितना कलर दिख रहा है आपको, ठीक है, समझ रहे हो ना भैया बाबू, समझ रहे हो ना। ये पूरी क्या है, दीवार है, ये ये दीवार है, दीवार में लगा है दरवाजा, देखो ये आपके घर में भी ऐसा लगा होगा। आगे कहता है कि दीवार की लंबाई 4.5 मीटर है, ये कितना है राजा भैया, 4.5 मीटर है। चौड़ाई 3.6 मीटर है, 3.6। तो कह रहा है कि 20 रुपए पर मीटर की दर से इस दीवार को अगर पेंट करवाना है, सफेदी कराना है, तो कितना खर्चा लग जाएगा बताओ, कितना लग जाएगा? हम्म, कर लोगे कि नहीं? ये 4.5 मीटर है, 3.6 मीटर है, दिख नहीं रहा है वो कलर मुझे लग रहा है, ये लो कहो आराम से आ जाएगा ना। चलिए देखिए सिंपल सा बात क्या है, हमें पेंट दीवार में कराना है, सफेदी दीवार में कराना, याद रहे दरवाजा पे नहीं कराना है। कभी देखे हो कि कोई पेंटर आया, दीवार घर में पेंट हो रहा है, दरवाजा में पोत दिया, बहुत लाते लात मार खाएगा, ऐसा नहीं होता है कहीं, समझ रहे हो, दरवाजा खराब हो जाएगा। क्यों हो जाएगा कि नहीं? अगर दीवार वाला पेंट लकड़ी में लगाओगे कहाँ बनेगा, गड़बड़ हो जाएगा ना। तो दीवार का पेंट अलग होता है, लकड़ी लोहे का अलग होता है। नहीं पता है तो जान लो, दीवार का पेंट में पानी मिलाया जाता है, लकड़ी लोहे के पेंट में तेल मिलाया जाता है। लकड़ी लोहे का पेंट एक ही होता है हमारी जानकारी के अनुसार, उसका प्राइमर अलग अलग होता है लकड़ी और लोहे का। प्राइमर जानते हो? अरे वो पेंट करने के पहले उसको लगाते हैं, जिससे उसकी जो सोखने की क्षमता है, जहाँ तक मुझे पता है, मैं अपना ज्ञान बता रहा हूँ, कम हो जाती है और पेंट कम सोखता है और अच्छे से उसकी चमक आ जाती है। ठीक है, चलिए इतना जानकारी भी आप ले लीजिए, साथ में काम की चीज़ है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम पूरे दीवार का जो क्षेत्रफल है ना उसको निकालेंगे, उसमें से दरवाजे के क्षेत्रफल को घटा देंगे भैया, क्योंकि हमें दरवाजे वाली जगह पे पेंट नहीं करना है, और फिर उसके बाद जितना रेट है उससे गुणा कर देंगे। चलिए लिखिए दीवार का क्षेत्रफल, अगले पेज पे हल करेंगे। चल भैया चेंज करो, लिखो दीवार का क्षेत्रफल बराबर, दिख रहा हो यहां तक? लिखिए दीवार का क्षेत्रफल। देखो आयताकार थी, क्या था, लंबाई टू मीटर थी और चौड़ाई वन मीटर थी, इसका मतलब ये आयताकार दीवार थी, रेक्टेंगुलर ही थी, है ना। तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, अगर आयताकार थी तो लंबाई गुणे चौड़ाई, सिंपल सी बात है भैया। लंबाई 4.5 मीटर है, चौड़ाई 3.6 मीटर है, क्षेत्रफल कहीं दिया है क्या? नहीं दिया है, इसको निकाल लीजिए, पहले गुणा करिए।
तो मल्टीपल कर लोगे ना भैया? क्यों? आ, देखो यही से करना है, छत्तीस और पैंतालीस का गुणा करना है। अब कुछ लोगों को इसमें भी कंफ्यूजन हो रहा है, एक अंक पर यहाँ दशमलव, एक अंक पर यहाँ। मैं आपको ट्रिक बताया था दो अंक की संख्याओं का गुणा करने का, लेकिन कुछ लोगों को नहीं याद होगा, तो फिर से देखो डायरेक्ट गुणा करके बता देता हूँ। छत्तीस पंचे कितना होगा? अरे पाँच छंग तीस हासिल तीन, पाँच तीन पंद्रह तीन अठारह, तो छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी का जीरो हासिल आया अठारह, और छत्तीस चौका भाई चार छंग चौबीस हासिल दो, और चार तीन बारह दो चौदह, इसमें जोड़ दो अठारह, ये हो गया आठ चार बारह दो हासिल एक, चार एक पाँच और हासिल एक छः और एक सौ बासठ। आप मुझे बताना अगर कहीं गड़बड़ होगा तो गुणा भाग में वन सिक्स टू जीरो ना, तो ये क्या हो गया वन सिक्स टू जीरो। ध्यान रहे एक और एक दो अंक पर दशमलव। ये इतना क्या हो गया, ये मीटर नहीं सेंटीमीटर, ठीक है। ये इतना क्या हो गया भैया, सेंटीमीटर का स्क्वायर। क्षेत्रफल को हमेशा स्क्वायर में ही लिखते हैं। अब क्या लिखेंगे, लिखो दरवाजे का क्षेत्रफल, दरवाजे का क्षेत्रफल, दरवाजे का निकाल के घटा दोगे टोटल से। अब लिखो दरवाजे का क्षेत्रफल। देखो दरवाजा भी आयताकार है, रेक्टेंगुलर है ये भी, क्योंकि इसकी लंबाई देखो दो मीटर है, चौड़ाई वन मीटर है। भैया ये भी क्या है, ये भी आयत के आकार का ही है, इसमें भी आयत का सूत्र लगेगा। तो वन मीटर और टू मीटर इसकी लंबाई चौड़ाई है। चलो इसमें भी सूत्र लगेगा लंबाई गुणे चौड़ाई, तो इसका दो लंबाई है चौड़ाई एक है बराबर दुई सेंटीमीटर ही सब रहना चाहिए, मुझे नहीं याद आ रहा है, सब मीटर में दिया है, कोई सेंटीमीटर में नहीं है। ठीक है, कोई बात नहीं है, मात्रक तो इधर उधर होता रहता है। ये मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो भैया बाबू अगर ये भी मीटर में था तो इनको भी मीटर स्क्वायर लिखोगे, सेंटीमीटर स्क्वायर नहीं लिखोगे, बस कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, ठीक है। लेकिन हाँ, जो राशि क्वेश्चन में दी है मीटर सेंटीमीटर वही लिखोगे, ऐसा नहीं सवाल में मीटर लिखा है हम ये सेंटीमीटर लिख दें, फिर उल्टा हो जाएगा, टीचर कहेगा ये पागल पैदा हुआ था बाद में पागल हुआ है, समझ रहे हो। चलो तो ये क्या हो गया, दरवाजे का क्षेत्रफल हो गया। देखो भाई बहुत सिंपल है, हमें रेट निकालना है। हमने क्या कहा था कि टोटल दीवार का क्षेत्रफल निकालोगे, उसमें से दरवाजे वाला घटा दोगे, तो जो बचेगा वो आपका रियल में उस दीवार का क्षेत्रफल होगा जितना हमें पेंट करवाना है। तो चलो दरवाजे को छोड़कर शेष बची दीवार का क्षेत्रफल, दरवाजे दरवाजे को छोड़कर शेष दीवार का क्षेत्रफल दरवाजे को छोड़कर शेष दीवार का क्षेत्रफल क्या करेंगे? दीवार का कुल क्षेत्रफल माइनस दरवाजे का कुल क्षेत्रफल। तो ये हो जाएगा बाबू 16.20 माइनस टू, घटाओगे तो 14.20 आ जाएगा। ये मीटर का स्क्वायर। अब लिखो दीवार को सफेदी कराने का खर्च, लिखो दीवार को सफेदी कराने का खर्च, सफेदी कराने का खर्च, ठीक है, लिख लोगे ना। सफेदी कराने का खर्च रेट कितना था, 20 के हिसाब से 14.20 का गुणा कर दो मेरे भैया, कर लो बाबू। चलो ये जीरो लास्ट वाले अपने आप ऐसे लिख लोगे तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। दो का गुणा कर दो, दो दूना चार, दो चौक आठ और दो एक कम दो, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा इतना, ये जीरो है, पीछे से दो अंक पर दशमलव, यानी दो सौ चौरासी रुपया खर्चा लगेगा। कितना लगेगा भैया? दो सौ चौरासी रुपये। ये मैंने गोंच के लिखा है दीवार को सफेदी कराने का खर्च, ठीक है, लिख लीजिए। इसका पीडीएफ PVR Study के Telegram channel पे भेज दिया जाएगा। आप इस क्लास को अगर ढंग से पढ़ना चाहते हैं, इंजॉय करना चाहते हैं मस्त तरीके से, हमारे साथ जुड़ सकते हैं। PVR Study ऐप में जा करके आज ही सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, ठीक है। एप्लीकेशन में ही आपको पूरा ढंग का कोर्स मिलता है और ढूंढना खोजना नहीं पड़ता है। यूट्यूब पर भी पढ़ाते हैं, फ्री पढ़ाते हैं, कोई पैसा नहीं लगता है, लेकिन यूट्यूब पर टाइम ज़्यादा लगता है। डायरेक्ट हमसे बात नहीं होती, हमारे साथियों से बात होती, हमारे स्टाफ मेंबर से बात होती। अगर आप कुछ भी डाउट करना चाहते हो तो डाउट क्लियर और एक प्रीमियम वाला अनुभव बेहतरीन तरीके से जो एक टीचर के साथ जुड़ कर मिलता है वो कहीं अकेले में नहीं मिलता है ना। चलिए आगे बढ़ें। अगला है, कह रहा है एक तार आयत के आकार का है जिसकी लंबाई 40 सेंटीमीटर है और चौड़ाई 22 सेंटीमीटर है। इसी तार को मोड़ करके एक वर्ग बनाया गया है, मीन्स एक स्क्वायर बनाया गया है उसी तार को मोड़ करके, ठीक है। कह रहा है वर्ग के प्रत्येक भुजा की माप क्या होगी तथा ये भी बताइए कि किस आकृति का क्षेत्रफल यानी Area अधिक होगा। बहुत आसान है। एक तार है, अब इसको बिना चित्र का ही समझाऊंगा मैं, नहीं तो चित्र के चक्कर में बहुत लंबा हो जाएगा। ऐसे कह रहा है एक आयत के आकार का है। अरे तार मतलब कोई वायर ले लो, वायर देखो मोड़ नहीं सकते, ऐसे ऐसे मोड़ लो, गोला बना लो मोड़ के, इस आकार का हो जाएगा। कह रहा है इसमें क्या भैया, कह रहा है इसका जो है लंबाई चालीस है और चौड़ाई बाईस है। ये चालीस है बाबू और ये क्या है बाईस है, अब मीटर है ना, सेंटीमीटर है, ठीक है। आ, एक काम करते हैं, कैमरा की बैटरी ना हम चार्जिंग में लगा देते हैं, हाँ बैटरी चार्जिंग में लगा देते हैं, आप लोग थोड़ा दिमाग लगा लो तब तक, और मुझे बताओ, मैं बस तुरंत आया, ये आधा मिनट से भी कम लगेगा, मैं आया तुरंत आया, खट से आया, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का। चलो तो आप लोग ट्राई करके बताओ, और जो भी नए साथी आए हैं ना, वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे कि घर बैठे आराम से पढ़ पाएँ। और क्या चलें, चलो भैया आ गया मैं, फिर आ गया। तो कह रहा है एक तार है जो आयत के आकार का है, जिसकी लंबाई 40 है, चौड़ाई 22 है, मोड़ करके स्क्वायर बना जाता है। तो वर्ग के प्रत्येक भुजा की माप क्या होगी? पहले तो ये समझो तार है कितना। यार अगर मैं कहूं कि मेरे पास कुछ कपड़ा है, उसको सिल करके मुझे पहनना है, अब दर्जी से बोला मास्टर बताओ, अरे दर्जी को भी मास्टर बोलते हैं, मास्टर साहब बताओ, दर्जी जी बताओ कि, कि हमारे होएगा कि नहीं होगा, हमारे तार का है कि नहीं, हमारे लिए सेट है कि नहीं। वो कहेगा अरे गधा, पहले ही बताओ तुम्हारे पास कपड़ा है कितना, तब बताए ना, समझ रहे हो? तो वैसे पहले पता करो ये है कितना तार, अभी तो लंबाई चौड़ाई दिया है, तो पहले इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है। लिखो, आयताकार तार का क्षेत्रफल बराबर, आयताकार तार का क्षेत्रफल बराबर, तो भैया हो ऐसे नीचे लिख लो चुप्पे से, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, कहो दिख रहा है ना, तो ये हो जाएगा बाईस चौका अट्ठासी, आठ सौ अस्सी सेंटीमीटर का स्क्वायर। क्या हो गया, 880 सेंटीमीटर का स्क्वायर क्या है, वो तार है, ठीक है। अब देखो सिंपल है, 880 आ गया ना, ये टोटल तार है। कह रहा है इसको मोड़ करके एक वर्ग बनाया गया है। तो देखो बाबू भैया यहाँ समझो, वर्ग का मतलब ये चारों तरफ बराबर होगा, है ना, भले हमसे नहीं बन रहा है, लेकिन वर्ग का मतलब चारों तरफ बराबर होगा, ऑल साइड इक्वल होगी। तो भुजा निकाल लोगे कि नहीं, जितना भी होगा उसको ऐसा बनाएंगे कि चारों साइड इक्वल आए। तो 880 को सिंपल में यार 4 से भाग कर दो तुम, बस 4 से भाग कर दो, एक एक साइड मिल जाएगी, सिंपल है, कुछ नहीं करना है तुम्हें। हाँ नहीं तो ये भी समझ लो, सब छोड़ो, मारो गोली। देखो हो जाएगा कि नहीं ऐसे, अगर इसका ऐसे कर लो ज़्यादा सही रहेगा, नहीं वैसे हो सकता है रिस्की सही हो कि ना हो, पहले हम आंसर बता देते तरीका से, फिर वो भी जुगाड़ लगा दूंगा, ठीक है। हमें पता है कि इतना क्षेत्रफल है और चारों साइड इक्वल होती, 4 से भाग करेंगे, चार दूना आठ, चार दूना आठ, यानी साइड कितना होगी 220 सेंटीमीटर। तो 220 220 बांट दो चारों तरफ, लेकिन याद रहे कि 220 को हम जब फिर से चार से गुणा करें तो आ जाए, आएगा ना 880। ठीक है, तो पहला आंसर तो आ गया, कितना होगा भैया? 220 सेंटीमीटर। ठीक है, भुजा आ गई। और भी एक पूछा था, कह रहा था कि ये भी बताओ कि इस आकृति का क्षेत्रफल अधिक होगा। देखो बाबू, इसका क्षेत्रफल 880 ही आया है, आया है ना? एक एक का होगा क्षेत्रफल हो जाएगा भुजा का स्क्वायर, और 220 का एक स्क्वायर करोगे ना बहुत बड़ा हो जाएगा भैया ही। 220 का स्क्वायर काफी बड़ा हो जाएगा 880 की तुलना में। तो हम कह सकते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल अधिक क्या होगा, स्क्वायर की जो Area होगी वो ज्यादा होगी। समझ में आया? कोई डाउट नहीं किसी को? यानी इससे भी सीख लो कि अगर कहीं भी आपको इस तरीके का कुछ बनाना है जिसमें ज़्यादा लोग आ सकें स्पेस, तो आप उसे हमेशा वर्गाकार बनाना, आयताकार बनाने से जगह कम हो जाती है। ठीक है, अगला नेक्स्ट सवाल की तरफ आगे बढ़ेंगे। आ, ये मैं चार्जिंग में लगा देता हूँ सिस्टम, क्योंकि साथ में जब क्लास चलती है ना बड़ी, तो काफ़ी चीज़ें डिस्टर्ब होती रहती हैं साथ साथ में। आ, सब मुझे लेके चलना पड़ता है। ये चलो, तुम्हें भी तसल्ली मिली। आगे बढ़ें। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, सब कुछ हार जाना, लुटा देना, लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। उम्मीद नहीं खोना कभी लाइफ में। लाइनें कुछ दिन बाद पुरानी हो जाएंगी, लेकिन झूठी नहीं, सही है ये। मैंने इतने में सकेतन समध्यान कर दिया, एक पेज बचा है। चलो आगे देखो भैया, इधर काहे को बैठे हैं लोग। हाँ, इधर मैं आपको पार्क के बारे में थोड़ा और बताना चाहता हूँ। आप कहोगे पार्क काहे को बोल रहे हो, मुझे नहीं पता। देखो पार्क में ना, या कोई भी चीज़, ये पेन है ना, तो इसको हम किस तरह से यूज कर सकते हैं, ये हमारे बुद्धि विवेक पर डिपेंड करता है। समझ रहे हो? अगर एक इंसान अगर कलम को लेता है तो इससे यूज करेगा, लिख सकता है, कुछ बना सकता है। अब एक बंदर को अगर ये मिल गई तो कान भी खोद सकता है, वो दांत भी खोद सकता है, चबा भी सकता है। समझ रहे हो? तो वैसे जो पार्क है ना, इसका भी ऐसा यूज है। देखो ये भी पार्क में एक बंदा बैठा है, इन्हीं को देख लो पहले, इन्हीं को देखो, ज़्यादा खुश लग रहे हैं ये, लग रहा है दुनिया में सबसे खुशहाल यही है। अभी शुक्रिया शुक्रिया वाला गाना नहीं सुने, ये लग रहा है, देख रहे हो? ये पार्क में इनका यूज है। दोनों लोग बैठ के बातचीत कर रहे हैं, मैं कुछ गलत नहीं कह रहा हूँ, गलत नहीं कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, ठीक है, करना भी चाहिए। इनको भी देख लीजिए, ये भी हैं आपके जैसे, ये अकेले हैं।
किताब, कंप्यूटर, पानी बोतल सब टठिया बर्तन लेके गए हैं, ये पढ़ रहे हैं। हाँ समझ रहे हो? और इनका मुझे लग रहा है अंतिम चरण नहीं चल रहा है, अभी स्टार्टिंग है, क्योंकि बगल में बोतल भी रखा है और कंधे पे हाथ भी रखा है और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस हो रहा है। तो ये आपको मैंने तीन तस्वीरें दिखाया, जगह एक ही थी लेकिन यूज अलग अलग तरीके का था, है ना। तो फिलहाल वैसे इस टॉपिक के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट करके बताइएगा। क्लास में थोड़ा सा इंटरेस्ट बना रहे, बीच बीच में आप लोग जागते रहो। मुझे पता है जिन लोगों के मुरझा रहे थे ना, नींद लग रही थी ना, इधर देख के जग गए, अरे गजब, है ना, सही बात है ना। तो आगे बढ़ें <clears throat> चलें भाई, चलो तुम लोग, अब तुम लोग का काम खत्म हो गया। बस जैसे शादी में डीजे करा जाता है ना बारात पहुंचाने के लिए, बस तुम्हारा इतने काम था। चलो <clears throat> आ, इन्हीं के चक्कर में देखो ये भी मिट गया। ए भैया तुम तो गए, मेरा लेके गए, रुक जा यार, मिट गया जो लिखा था। चलो ठीक है <coughs> ओके। तो अब क्वेश्चन कर लेंगे सभी। कह रहा है एक वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल आयताकार पार्क के क्षेत्रफल के बराबर है। यदि वर्गाकार पार्क की एक भुजा 60 मीटर है तो आयताकार पार्क की लंबाई भी दी गई है 90 मीटर है, तो आयताकार पार्क की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। देखो भैया सिंपल सी बात है, कह रहा है इनका क्षेत्रफल दोनों का आपस में इक्वल है, तो हम पहले एक बना देते हैं वर्ग, इधर साइड में ले लो, और एक बना देते हैं आयत। समझना बहुत आसान है, सिंपल है। आयत की लंबाई 90 दी गई है मीटर में। <clears throat> आ, एक वर्गाकार पार्क का जो क्षेत्रफल है वो आयताकार पार्क के क्षेत्रफल के बराबर है। वर्गाकार पार्क की एक भुजा ये 60 मीटर है। भैया एक भुजा एक दी है, एक एक दी है, लंबाई दी है, तो कह रहा है आयताकार पार्क का जो है वो क्या निकालिए, चौड़ाई ज्ञात कीजिए। लोचा हो जाएगा काय में, कर लोगे ना सभी? बताओ। इस तरीके का बहुत सा क्वेश्चन कराया हूं ना, कराया हूं ना। अच्छा मैं एक काम कर सकता हूं, क्या कहोगे क्या कर सकते हो? अरे बहुत कुछ कर सकता हूं। इसकी एक भुजा दी गई है। अरे बाबा इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है इनके क्षेत्रफल आपस में बराबर हैं, तो हम इसका Area निकाल लेंगे ना, इसका Area निकाल लेंगे, दोनों का Area बराबर है, एक Area के लाख बराबर रख देंगे, और इन जब बराबर हो जाएंगे तो अपना काम शुरू कर देंगे। जैसे देखो अभी तस्वीर में दिखाया था दो लोग बराबर थे, है ना। चलो देखो, आ, ये ज्ञान वाली बात बीच में देख लेना। चलो अब यहाँ हम लिखेंगे, चूंकि वर्गाकार और आयताकार पार्क दोनों का क्षेत्रफल बराबर है, हाँ, इसके दोनों के क्षेत्रफल को क्या करेंगे, बराबर कर देंगे। लिखो वर्ग, वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल, वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल बराबर, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता भुजा का स्क्वायर, ये भी हो जाएगा आपका भुजा का स्क्वायर, ये 3600 मीटर स्क्वायर। डन, कोई दिक्कत नहीं, कोई तकलीफ नहीं किसी को, मीटर में दिया था तो मीटर स्क्वायर, ठीक है। चूंकि वर्ग और आयत दोनों का एरिया इक्वल कहा है, तो आगे आप लिखो आयताकार, आयताकार पार्क का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई होता है आयत का क्षेत्रफल, है ना भैया। और चूंकि दोनों का जो आ, एरिया है वो इक्वल बोला था कि दोनों का एरिया इक्वल है, तो ये 3600 है तो ये भी 3600 होगा, ठीक है। अब लंबाई गुणे चौड़ाई, ए भैया लंबाइया भी दी गई थी राजा, ये 90 रख दो फिर 90, चलो 90 गुणे चौड़ाई, तो क्या हो जाएगा ये आपका 3600 बटे 90 गुणे चौड़ाई, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, नौ चौक छत्तीस, यानी चौड़ाई कितना आ गई 40 मीटर, सब मीटर में है तो ये भी मीटर में लिख लीजिए। इसका सारा पीडीएफ हम PVR Study के Telegram channel पे भेज देंगे। हमारी कोशिश अब होती है आपको क्वालिटी कंटेंट देने की, ठीक है, जिससे आप ज़्यादा बेहतरीन तरीके से अच्छे से पढ़ पाएँ। कोई डाउट रह गया किसी को तो बताइए, टेंशन नहीं लेने का है, हम समाधान करेंगे, कमेंट करिए। नंबर नीचे स्क्रीन पे चल रहा था, उस पर आप संपर्क करेंगे तो आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका समाधान किया जाएगा, ठीक है, नो डाउट, कोई तकलीफ नहीं, ठीक है। अगली क्लास के बारे में बता दें, अगर आप इसे यूट्यूब पे देख रहे हैं, अगर आप PVR Study ऐप में देख रहे हैं तो अगली क्लास कल चलेगी, कोई दिक्कत नहीं, कुछ गड़बड़ नहीं है। हम्म, नेक्स्ट स्लाइड करके आप देख सकते हो, अगली क्लास आज भी देख सकते हो। लेकिन अगर आप इसे यूट्यूब पे नहीं देख रहे हैं, अगर आप इसे सॉरी हाँ एप्लीकेशन में नहीं यूट्यूब पे देख रहे हैं, तो भैया बाबू अगली क्लास आज कौन सा तारीख है, तारीख तेईस है ना आज, चौबीस पच्चीस छब्बीस छुट्टी रहेगी, ठीक है। सत्ताईस तारीख को चलेगा, क्योंकि ऐप के अंदर इतनी बैच लॉन्च हो गई है कि मुझे फुर्सत नहीं है, ठीक है। तो अगला जो वीडियो है वो सत्ताईस दिसंबर 2022 को रात 9 बजे आएगा, इंतजार करना, ठीक है।
अगर आप ऐप में हैं तो आपको कोई वेट नहीं करना, क्योंकि ऐप में किसी भी दिन आपको वेट नहीं करना होता है। 24 घंटे हम आपके लिए उपलब्ध रहते हैं एप्लीकेशन, ठीक है। तो PVR study ऐप में अगर आप देख रहे हैं तो कोई बात नहीं, यूट्यूब पर चाहते हैं तो 27 तारीख को अगला नेक्स्ट भाग आएगा, आना जरूर और देखना जरूर, ठीक है भैया। कोई डाउट तकलीफ किसी को तो बता दीजिए। और हाँ, PVR Study ऐप आप लोग डाउनलोड जरूर कर लीजिए। मैं यहाँ पे कुछ दिखाना चाहता था, ये तस्वीर है एप्लीकेशन की, जो लोग नहीं देखें देख लें। इसको अगर आप अपनी मोबाइल में रखते हैं गूगल प्ले स्टोर से, तो आपको इसमें सारा कोर्स मिल जाता है सिस्टम से ढंग से। तो एक बार इसे जा करके जरूर ट्राई करेंगे। उम्मीद है कि आप ट्राई जरूर करेंगे डाउनलोड करके गूगल प्ले स्टोर से, और फिर पढ़ते रहेंगे, मस्ती से आगे बढ़ते रहेंगे। अगर आपने इस क्लास को पूरा एंड तक देख लिया तो मैं अपना पर्सनल नंबर भी दे देता हूं आपको। अगर आप सीनियर स्टूडेंट हैं और रियल में क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं, आपकी तकलीफ है मैथ को लेकर के, तो आप हमें डायरेक्ट हमारे पर्सनल नंबर पर भी मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। आ, इसका रिप्लाई हम खुद ही करते हैं। ये नंबर है, सिर्फ व्हाट्सअप करना है, फ़ोन कॉल नहीं करना है। अगर व्हाट्सअप नहीं होता तो फ़ोन कॉल या टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं। मेरा नाम है rajkumarYadav. मिलेंगे फिर अगली क्लास के साथ, एक नई उम्मीद, एक नई क्लास। याद रखना, ज़िंदगी में कुछ भी असंभव नहीं है। आप वो सब कर सकते हो जो आप सोच सकते हो, और आप वो सब कुछ सोच सकते हो जो आज तक आपने सोचा नहीं। अपना वक्त जिसमें इन्वेस्ट करोगे, लाइफ में आगे उसी में बढ़ोगे। समझ रहे हो? अगर आपकी रुचि है, आपका रुझान है किसी टेक्निकल चीज में, तो आप टेक्निकल चीजों में आगे बढ़ेंगे। इंटरनेट के आप कीड़े हैं तो इंटरनेट में बहुत कुछ कर जाएंगे। जैसे हमने किया 5 लाख सब्सक्राइबर और 3 करोड़ दर्शक आज तक जोड़ा मैंने, 3 करोड़ दर्शक 3 साल में। और हाँ, 3 करोड़ में सही बोल रहा हूँ ना? हाँ, लगभग यही होगा। जो भी कहने का ये मतलब है कि एक अकेला इंसान आप देख रहे होंगे, मोबाइल का एक छोटा सा कैमरा से मैंने स्टार्ट किया था और आज मैंने लाखों के कई सिस्टम जुहाए। और इस बात की है कि आधा दर्जन से ज़्यादा घर परिवार भी हमारे माध्यम से चल रहा है, क्योंकि लोग हमारे साथ जुड़े हैं, उनको एक प्रकार से जॉब मिली है। तो ये सब आप ही लोगों की कृपा है, आप ही लोगों की करुणा है। ऐसे ही बनाए रखें और लोगों को सिखाते रहें और सीखते रहें, क्योंकि ये ज़िंदगी लास्ट तक सिर्फ सिखाती ही है और हम सब हमेशा सीखते हैं, कभी भी सीख कर पूर्ण नहीं होते हैं। हम भी सीखते हैं, आपको सिखाते हैं, आप भी सीखें और किसी और को सिखाएं। बस इन्हीं उम्मीदों के साथ बहुत बहुत थैंक यू।